नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे टिप्स, ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जानना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए बहुत ज़्यादा गुणकारी होती है। तो चलिए दोस्तों, आइए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। आइए दोस्तों, आज हम सभी प्रोटीन का एक अच्छा स्रोत चौलाई साग के बारे में जानते हैं। चौलाई ऐसे कुछ पौधे आधारित स्रोतों में से एक है जो पूर्ण प्रोटीन प्रदान करते हैं। जी हाँ दोस्तों, जिसका अर्थ है कि इसमें सभी अमीनो एसिड का पर्याप्त अनुपात होता है और अन्य पदार्थों की तुलना में इसमें अधिक प्रोटीन पाया जाता है। यह हमारी कोशिकाओं में चयापचय के कार्यों के विकास के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। इसमें लाइसिन नामक एक अमीनो एसिड होता है जो कई अनाज में ना के बराबर या होता ही नहीं है, या विशेष अमीनो एसिड कैल्शियम और एक प्रमुख भूमिका निभाता है। स्नायु प्रोटीन का निर्माण करता है, सर्जरी या खेल चोटों से रिकवरी करता है और शरीर के हार्मोन, एंजाइम और एंटीबॉडीज का उत्पादन करता है। न सिर्फ बीज, प्लांट की पत्तियों में भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद प्रोटीन होते हैं। वास्तव में पत्तियों को ज़्यादातर एशियाई और कैरेबियाई व्यंजनों में इस्तेमाल किया जाता है। चिकित्सा संस्थान के अनुसार महिलाओं को कम से कम 46 ग्राम और पुरुषों को कम से कम 56 ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है। सिर्फ एक कप अमरंथ खाने से आपको अपने दैनिक प्रोटीनों की आवश्यकता 26 ग्राम मिलेगी। इसके अलावा Chaulai Ke Fayde सिलिक से आपको बचाएंगे। अमरंथ लक्स मुक्त है। यह उन लोगों के लिए सुरक्षित है जो रक्त अल्पता बीमारी से ग्रस्त है। पाचन रोग है जिसमें शरीर की हर छोटी आंतों पर हमला करता है, जिससे छोटी आंतों को पचाने में बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है। चौलाई पोषक तत्वों के कारणों का कारण बनती है और अधिक स्वास्थ्य समस्याओं का कारण होती है। सिलिक रोग पेट में दर्द, दस्त, गैस, कब्ज, ईर्ष्या और मितली जैसे जठरांत्र संबंधी लक्षणों का कारण बनती है। यह थकान, हड्डी और जोड़ों के दर्द और त्वचा पर चिकते जैसी समस्याओं को भी पैदा कर सकती है। संवेदनशीलता या आलस्य के इस लाभकारी अनाज को खा सकते हैं और इन समस्याओं को रोक सकते हैं। यह कोलेस्ट्रॉल को भी कम करता है। चौलाई कोलेस्ट्रॉल की समस्या से पीड़ित लोगों के लिए सबसे अच्छा भोजन मानी जाती है। इसके लिए बीज और तेल फाइबर में परिपूर्ण होने के कारण यह कोलेस्ट्रॉल को कम करने के कारण जाने जाते हैं। कोलेस्ट्रॉल पाचन तंत्र में फाइबर को बांधता है और यह शरीर द्वारा पोटेशियम में उच्च होने के कारण यह रक्त वाहिकाओं को आराम देकर हृदय स्वास्थ्य को बढ़ावा देता है। चौलाई कोलेस्ट्रॉल वाले लोगों के लिए बहुत अच्छा भोजन मानी जाती है। इसके बीज और तेल फाइबर में भरपूर होने के कारण कोलेस्ट्रॉल कम करने के लिए जाने जाते हैं। कोलेस्ट्रॉल पाचन तंत्र में फाइबर को मानता है और यह शरीर वाला उत्सर्जित होने के कारण होता है।
इस प्रकार से यह धमनियों के सख्त होने के विकास की संभावना को कम करता है, जो दिल के दौरे या स्ट्रोक का कारण बनते हैं। पोटेशियम में उच्च होने के कारण यह रक्त वाहिकाओं को आराम देकर हृदय स्वास्थ्य को बढ़ावा देता है। पोटेशियम एक वैसोडिलेटर है, जिसका अर्थ है कि यह ध्वनियों को रक्त वाहिकाओं में तनाव को कम करता है, बीपी को कम करता है और हृदय रोग की संभावना को भी यह कम करता है। चौलाई के लाभ आंखों में भी होते हैं दोस्तों। आंखों की बीमारियों में भी विटामिन ए और सी की उच्च सामग्री के कारण चौलाई का सेवन आपकी दृष्टि को बेहतर बना सकता है। विटामिन ए आंखों की त्वचा को सख्त रखने में मदद करते हैं और आंख के संक्रमण को रोकते हैं। यह स्वस्थ और दृष्टि अच्छी बनाए रखने के लिए यह नेत्र प्रणाली में ऑक्सीडेटिव तनाव को कम करते हैं। यह धब्बेदार और मोतियाबिंद के जोखिम को भी यह कम करने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। विटामिन ए की कमी आंखों की कार्निया शुष्क होने का कारण बनते हैं, जो धुंधली दृष्टि से शुरू होते हैं। चौलाई के औषधीय गुण हड्डियों को मजबूत रखता है। हड्डियों के स्वास्थ्य के लिए कैल्शियम बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। पर्याप्त कैल्शियम में होने के कारण हमारी हड्डियाँ बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाती हैं, जिससे फ्रैक्चर और टूटने का डर बना रहता है। क्योंकि चौलाई में कैल्शियम की मात्रा बहुत अच्छी होती है, जिससे बोन्स की मजबूती और उसे रिपेयर करने के लिए मदद करता है। चौलाई खाने से आप ऑस्टियोपोरोसिस की शुरुआत को रोकने या धीमा करने में मदद कर सकते हैं। कैल्शियम की कमी से चौलाई पोषक तत्वों के विकारों का कारण बनती है और अधिक स्वास्थ्य समस्याओं का कारण होती है। सीलिएक रोग, पेट में दर्द, दस्त, गैस, कब्ज, ईर्ष्या और मितली जैसे जटिलताएं संबंधित लक्षणों का कारण बन सकता है या थकान, हड्डी और जोड़ों के दर्द, अवसाद और त्वचा पर चेचक जैसी समस्या को भी पैदा कर सकता है। चौलाई खाने से आप ऑस्टियोपोरोसिस की शुरुआत को रोकने या धीमा करने में मदद कर सकते हैं। कैल्शियम की कमी से फ्रैक्चर या ऑस्टियोपोरोसिस के विकास का खतरा बढ़ जाता है। International journal of food scientist और फूड न्यूट्रिशन रिपोर्ट में प्रकाशित एक अध्ययन में कहा गया है कि चौलाई की खपत कैल्शियम, लौह और जस्ता की पौष्टिक महत्व को बढ़ाने का एक प्रभावी उपाय है। इसके अलावा विटामिन सी से भरपूर चौलाई की दो जातियां होती है, लाल और हरी। लाल चौलाई अधिक गुणों वाली होती है। चौलाई का रस गठिया, रक्तचाप, हृदय के रोगियों के लिए लाभदायक होता है। इसकी सब्जी भी खाई जा सकती है। पेट के रोग, कब्ज और बाल गिरने पर चौलाई की सब्जी खाना बहुत ज्यादा लाभदायक होता है। चौलाई उबालकर इसका पानी उबालकर नमक के साथ पीने से कब्ज दूर होती है, पेट दर्द ठीक हो जाता है। चौलाई का ताजा रस एक एक सुबह शाम पीने से बाल गिरना रुक जाता है और नए बाल उगने लगते हैं। चौलाई का रस और उसका साग नित्य खाते रहने से पथरी गल जाती है। रक्तचाप, बलगम, बवासीर, गर्मी के दुष्प्रभाव चौलाई की सब्जी नित्य खाने से ठीक हो जाती है। दस चौलाई के पत्तों का रस दस्त साफ करने वाला होता है, रक्त विकारों को दूर करने वाला, एवं पथ्याकारक होता है। यह संग्रहण ही दस्त में सुखदायक होता है। चौलाई का साग भूख बढ़ाता है। इसमें सोना यानी कि गोल्ड पाया जाता है। पागल कुत्ते के काटने के बाद जब व्यक्ति पागल हो जाए, स्वयं ही दूसरों को काटने लगे, ऐसी अवस्था में कांटे वाली जंगली चौलाई की रस 50 ग्राम से 125 ग्राम तक पानी में घोलकर बार बार पिलाने से मरता हुआ रोगी भी बच जाता है। यह विषनाशक है। जी हाँ दोस्तों, चौलाई का राग रूखा होता है दोस्तों। चुलाई का राख नशा विष के प्रभाव को नष्ट करता है और रक्त पित्त में बहुत ज़्यादा लाभकारी होता है। स्तनपान करने वाले बच्चों को यदि चुलाई का रस एक दो चम्मच दिया जाए तो उनकी कब्ज दूर हो जाती है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। लौटेंगे एक नए वीडियो, एक नए टिप्स के साथ। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें और मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि हमें कुछ ऐसे ही और वीडियोस बनाने की प्रेरणा मिलती है।